दोस्तों, अभी ये जो हैंडसेट आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये है ओप्पो का A fifty three S five G handset. और पिछले कुछ दिनों से, यानी कि ज़्यादा दिन की बात नहीं, चार पाँच दिन से दो तीन लोगों ने ऑलरेडी कमेंट पहले से किया हुआ था, कुछ लोगों ने और कमेंट्स किया है कि सर मैंने ओप्पो का A fifty three S new smartphone खरीदा है और उस स्मार्टफोन में जो दिक्कत ये हो रही है कि मुझसे गलती से जो है लॉक लग गया है, अब मैं उसको कैसे अनलॉक करूँ। रिसेंटली आपके बहुत सारे वीडियोज़ को देखा था लेकिन वो फाइव जी वाले वीडियो नहीं थे, तो मैंने सोचा कि क्यों नहीं इसके ऊपर एक वीडियो बना दूँ, क्योंकि मेरे पास रिसेंटली ये स्मार्टफोन अभी पड़ा हुआ है और तो मैंने सोचा कि ठीक है, इसमें मैंने एक वीडियो बना ही देता हूँ। तो आज का ये वीडियो होने वाला है Oppo A fifty three S five G. ये पहला फाइव जी स्मार्टफोन है जो कि हमारे ओप्पो के जितने भी सीरीज है उसमें ये आया है। तो इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि अगर आपके पास कोई फाइव जी हैंडसेट है ओप्पो या रियलमी का, तो उसको आप कैसे अनलॉक कर सकते हैं। इस वीडियो में पूरी डिटेल के साथ हम आपको बताने वाले हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, ताकि जब भी हम नए नए वीडियो को अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन मैसेज जो है आपके पास पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो आपको काम ये करना है कि जब भी आपका फ़ोन लॉक हो जाए, एक तो देखिए हमने सिम कार्ड नहीं लगाया हुआ, यहाँ पे नो सिम लिखा हुआ है, इमरजेंसी कॉल्स। बैटरी परसेंटेज की बात करें सेवेंटी सिक्स परसेंट हमारा जो बैटरी है, तो ऑलरेडी हमारे ये सब जो है कंप्लीटेड है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान देना है कि बैटरी का परसेंटेज जो है आपका कम ना हो, पचास से ऊपर हो। अब नीचे आपको इमरजेंसी कॉल का ऑप्शन दिख रहा है, ये देखिए हमने इस पर बहुत कम गौर किया है, बहुत कम लोग इस चीज़ को गौर करते हैं कि इमरजेंसी कॉल जो है इससे भी कुछ किया जा सकता है। बहुत लोग सिर्फ समझते हैं कि इमरजेंसी कॉल से फायर ब्रिगेड, एम्बुलेंस, पुलिस को ही फ़ोन किया जा सकता है और इसका कोई दूसरा काम नहीं है। तो ऐसा नहीं है। देखिए इस वीडियो में हम पूरा आपको डिटेल के साथ बताएंगे कि कैसे इसको हम यहाँ पे ब्रेक कर सकते हैं और किस तरीके से आप किसी भी स्मार्टफोन को अनलॉक करना सीख सकते हैं हमारे वीडियोज़ को देख के। तो नए हैं, पहली बार हमारे चैनल पर हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा ताकि जब भी हम नए नए वीडियो को अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो काम ये करना होता है कि हमें अपने फ़ोन के गूगल के एफ आर पी को अनलॉक करना होता है। अब एफ आर पी क्या होता है इसके बारे में मैं अभी आपको नहीं बता सकता क्योंकि वीडियो ऑलरेडी हमारी लंबी होती है तो और भी लंबी हो जाएगी। तो एफ आर पी आप गूगल पे सर्च कर लीजिएगा कि एफ आर पी क्या होता है और एफ आर पी से किस तरीके से हम जो है अपने स्मार्टफोन का जो लॉक है वो अनलॉक कर सकते हैं। तो एक तो यहाँ पे देखिए एफआरपी, जब भी आप किसी भी स्मार्टफोन में गूगल का जो ईमेल आईडी डालते हैं और उसके साथ बॉन्ड कर देते हैं, मीन्स उसी ईमेल आईडी से आपका फ़ोन चलता है, तो आप जब फ़ोन रीसेट करेंगे, हार्ड रीसेट करेंगे तो आपसे वो ईमेल आईडी मांगा जाएगा, पूछा जाएगा, तभी आप कोई काम आगे कर सकते हो। तो वो एफआरपी होता है, उसके बिना आप आगे नहीं बढ़ सकते हो। तो यहाँ पे एफआरपी को ब्रेक करने का एक यूनिक कोड होता है। ये यूनिक कोड हम आपको यहाँ पे बताते हैं। आपको चल जाना है इमरजेंसी कॉल में, और फ़िलहाल जो अभी आपको ये कोड हम यहाँ पे बता रहे हैं, ये आपका कोड है और ये जुलाई मंथ का कोड है जो कि पंद्रह तारीख तक ही वैलिड है। तो इसको आप नोट डाउन कर लीजिए। ये कोड आपको बहुत ही काम आने वाला है और इसी कोड के माध्यम से आप जो है अपने स्मार्टफोन को अनलॉक कर सकते हैं। ओके, तो ये कोड आप नोट डाउन कर लीजिए, बहुत ही काम आने वाला कोड है। और अगर आपने अभी तक इसको नोट डाउन नहीं किया है तो नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो आप ले लीजिए, बहुत ही काम आने वाला है। सॉरी यहाँ पे तो ये जो है आप इसको मैं थोड़ा और जूम कर लेता हूँ, तो अब शायद आपको पूरी अच्छे तरीके से ये यहाँ पे दिख जाएगा कि किस तरीके से ये जो है काम करता है। तो I think आप लोगों ने इसको लिख लिया होगा। तो अब मैं बैक कर लेता हूँ इसको। और तो चलिए अब बताते हैं किस तरीके से आप इसको अच्छे से सीख सकते हैं और ट्राई कर सकते हैं। और जो भी दिक्कत हो, अगर मान के चलिए कि ये वीडियो देख के आपका काम नहीं हुआ तो ऐसा नहीं फ्रस्ट्रेट हो कि अरे भाई तेरा तो फेक चैनल है, अरे यार तू गलत इन्फॉर्मेशन देता है, ऐसा कुछ नहीं करना है। बाकी आपकी इच्छा है, आप यूज़र हैं, व्यूअर्स हैं, आप कुछ भी लिख सकते हैं, या तो आपके ऊपर है, मैं तो उसको रोक नहीं सकता हूँ। हालांकि आपके कमेंट्स को डिलीट कर सकता हूँ, लेकिन मैं करता नहीं हूँ, ठीक है ना। तो पहले देखिए कि क्या आपने जो सेटअप किया है वो कुछ हमारे सेटअप से मिल रहा है, मीन्स हमारे फ़ोन में जो चीज़ है, क्या आपके फ़ोन में वो चीज़ है, ये भी आपको देखना होता है। शायद आपका फ़ोन अपडेटेड ना हो, इस वजह से ऐसा इशू होता है, शायद आपके फ़ोन में वो वर्जन ना हो, तो उसका भी सोल्यूशन है। तो थोड़ा पेशेंस के साथ देखिएगा, बाकी तो आ, कोई रोक टोक नहीं है, जो भी आप कर सकते हैं। तो इसको फ़िलहाल हम इस एफ आर पी को जो है ब्रेक करने के लिए इसको मिनिमम पाँच बार जो है हमें कॉल करना होता है। मिनिमम पाँच बार, मैक्सिमम की कोई सीमा नहीं है। आप जितना ज़्यादा बार करेंगे उतना चांस आपका बढ़ेगा फ़ोन को अनलॉक होने का। तो ये यूनिक कोड यहाँ से हमने अब हटा देना है। तो I hope आप लोगों ने लिख लिया होगा। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, वीडियो पॉज करके आप देख लीजिएगा, तो आपको ये एफ आर पी कोड आपको दिख जाएगा। अब यहाँ तो इसको हटा देना है हमें, ये हमने यहाँ से हटा लिया। अब जो हमने है यहाँ पे एक कोड एंटर किया और ये कोड जो है हमारा डेवलपर ऑप्शन को अनेबल करने का कोड है। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे लोग डेवलपर ऑप्शन को अनेबल नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पे हमें इस 5G वाले में, 4G वाले हैंडसेट में हमने डिजेबल कर किया करते थे जो भी फ़ोन होता था, लेकिन हमें यहाँ पे 5G वाले में अनेबल करना है और डेवलपर ऑप्शन के ही थ्रू इसका एफआरपी जो है फुल्ली तरीके से अनलॉक होगा। तो ये डेवलपर का कोड है और कोडिंग के ही माध्यम से आप इसको ब्रेक कर सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा, कोडिंग बहुत ज़रूरी है। अगर आपने कोडिंग नहीं सीखा है तो आप सीख लीजिएगा। और अगर आप एक शॉप कीपर हैं, मीन्स अगर आप मोबाइल रिपेयरिंग का काम करते हैं, तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आप फिर से मैं आपको यहाँ पे थोड़ा जूम करके कंटिन्यू दिखा देता हूँ, तो आप देख लीजिए, ठीक है ना। तो चलिए, अब जो है हमारा जो काम है यहाँ पे इस तरीके से इन सारे नंबर्स को हमने यहाँ पे रिमूव कर दिया। ओके डन। अब एक चीज़ यहाँ पे ये भी है कि इस ट्रिक से आपका कोई डेटा लॉस नहीं होगा, यानी कि हमने कोई डेटा डिलीट नहीं करना है। कोई भी डेटा इस ट्रिक से, या मैंने जब भी बताया होगा कि अगर डेटा डिलीट होने वाला होता है ना, तो मैं ऑलरेडी बता देता हूँ कि हाँ जी आपको इस ट्रिक से जो है आपका डेटा जो है डिलीट हो जाएगा। ओके, तो अब यहाँ पे हमें क्या करना है, स्टार हैज़ एट वन थ्री और हैज़ इस तरीके से दबाना है। ये देखिए star hash eight one three hash ये दबाना है। तो अगर आप हैज़ दबाते हैं तो कोई अगर आपका पेज ओपन नहीं होता है तो आपको थोड़ा स्टे करना है, जस्ट टेन सेकेंड, ज़्यादा नहीं, टेन सेकेंड तक आपको वेट करना है। और फिर यहाँ से आप एक बार टू लगा के हैश से ट्राई कीजिएगा। अगर इससे भी नहीं होता है तो यहाँ भी आपको उतने ही सेकंड्स का वेट करना है। तो अब देख आपको लगता है कि नहीं इससे कुछ हो नहीं रहा है, टाइम जो ज़्यादा है, दस सेकंड मैक्सिमम टाइम होता है, तो आप यहाँ से इसको स्टार हैज़ एट और डबल नाइन और हैज़ यहाँ पे दबाएंगे। तो जैसे हमने हैज़ दबाए, आप देख रहे हैं कि यहाँ पे हम एक इंजीनियर मोड के लिस्ट में आ गए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जिन लोगों का इंजीनियर मोड खुल जाएगा तो आप समझ लीजिए कि यहाँ पे आपका नब्बे परसेंट काम जो है कंप्लीट हो गया है। अब आपको क्या करना है, मैनुअल टेस्ट पे जाना है और इस तरीके से सबसे लास्ट वाले ऑप्शन में आपको चले जाना है। और यहाँ पे देखिए रीडिंग रीसेट कंप्लीट इंडिकेटर है, इस ऑप्शन पे आपको गलती से भी क्लिक नहीं करना है। जिनका मेन बोर्ड वर्जन होगा, यहाँ पे मीन्स मैं दिखा देता हूँ आपको किसी दूसरे स्मार्टफोन में, आ, जैसे यहाँ पे हमने आ, ये स्टार है जे डबल नाइन और हैज़, सॉरी, अब जो है यहाँ पे आ, हमने मैनुअल टेस्ट ओपन कर लिया। अब मैनुअल टेस्ट ओपन करने के बाद आ, हमें जो है सबसे लास्ट वाले ऑप्शन में जाना है। तो यहाँ पे देखिए हमारे में है, एक में मेन मोड वर्जन है, एक में डेटाबेस वर्जन है। तो डेटाबेस वर्जन के रेडिंग रीसेट पर नहीं क्लिक करना है। जिनका मेन मोड वर्जन है वो इस तरीके से रेडिंग रीसेट करेंगे और पास जो है आना चाहिए और ग्रीन कलर में ही आना चाहिए। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अगर आ जाए तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अब यहाँ से इस तरीके से बैक करेंगे, दो बार हम बैक करेंगे तो आप पाएंगे कि आपका स्मार्टफोन जो है अनलॉक हो चुका होगा। कोई भी यहाँ पे किसी भी तरह की चीटिंग अगर आपको लगता है कि किया गया है तो नहीं है, बिल्कुल लाइव आपके सामने दिखाया गया है। आप सब चीज़ों को बहुत ही गौर से देखें, करें, बिल्कुल काम होगा और कोई ट्रिक बेकार नहीं होता है। अगर आपसे नहीं होता है तो आप ये कहते हैं कि भाई हमसे नहीं हुआ, यानी कि वो बंदे ने फेक कहा होगा, तो ऐसा नहीं है। इस चीज़ को देखिए, सीखिए, परखिए, तभी कोई फाइनल डिसीजन कीजिए। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching and bye bye.